Welcome to my channel Tips Theatre channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, चेहरे को खूबसूरत बनाने का ख्वाब हम सब का होता है कि हमारा चेहरा बहुत चमकता दमकता सा दिखाई दे, चेहरे पर बिल्कुल भी दाग धब्बे ना हो, ना ही हमारे चेहरे पर कालापन हो। बहुत बढ़िया होम मेड रेमेडी शेयर कर रही हूँ दोस्तों इस वीडियो में। चेहरे पर बहुत अच्छा निखार आएगा दोस्तों और साथ ही साथ प्राकृतिक तरीके से आप अपने चेहरे को खूबसूरत बना सकते हैं। होम मेड रेमेडी 100% वर्क करती है दोस्तों और दूसरा फ़ायदा, इनका कभी भी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। आपको यहाँ लेना है थोड़ी सी हल्दी, वन फोर्थ टी स्पून हल्दी लेना है। हल्दी का इस्तेमाल चेहरे की सुंदरता को निखारने के लिए, रंग को साफ करने के लिए पुराने समय से ही किया आता जा रहा है। चेहरे के दाग धब्बों को दूर करती है हल्दी, पिंपल्स मुहासे की जो समस्या होती है उसे जड़ से खत्म करती है हल्दी। कम क्वांटिटी का लेना है, ये ना सोचें अरे हल्दी से हमें पिंपल्स हो जाएंगे, बिल्कुल नहीं। एंटीसेप्टिक होती है, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है दोस्तों। तभी तो पुराने समय में शादी के समय वर वधू को उपटन क्यों लगाया जाता है, हल्दी वाला उपटन ही लगाया जाता है, क्योंकि हल्दी रंग को निखारती है। शरीर में यदि छोटे मोटे फोड़े फुंसी हैं, घाव है तो उसे भी भर देती है। आज भी हमारे यहाँ इस प्राचीन पद्धति को निभाया जाता आ रहा है। आज भी हमारे घर पर वर वधू को हल्दी वाला उपटन लगता है। तो हल्दी लेना है दोस्तों, रंग को साफ करने के लिए हल्दी बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होती है। बाज़ार से तो आप लोगों ने चेहरे के दाग धब्बों को दूर करने, पिंपल्स, एक्ने की परेशानी, कालेपन को दूर करने की शायद तरह-तरह की क्रीम खरीदी होगी। एक बार इस घरेलू नुस्खे को आप ज़रूर ट्राई करें। और प्राचीन समय से ही दोस्तों महिलाएं अपने सुंदरता को निखारने के लिए होम मेड रेमेडी का इस्तेमाल करती आ रही हैं और उसमें हल्दी का इस्तेमाल तो होता ही है। अगली चीज़ जो दोस्तों यहाँ ले रही हूँ टूथपेस्ट। आपको लग रहा होगा अरे टूथपेस्ट क्यों लिया है। टूथपेस्ट क्या करता है दोस्तों, सबसे पहले तो ये हमारी त्वचा को ठंडक देता है। टूथपेस्ट वाइट वाला लेना है, जेल वाला टूथपेस्ट आपको यहाँ पर नहीं लेना है। कोई भी सफ़ेद वाला टूथपेस्ट आप ले सकते हैं, केवल आधी छोटी चम्मच। ये देखिए जितना आप लोग ब्रश में लगाते हैं ना, आप इसे कह सकते हैं वन फोर्थ कह सकते हैं, आधा नहीं है ये, तो इतना आपको अब लेना है दोस्तों। और त्वचा को ठंडक देगा, त्वचा पर कालेपन को दूर करता है दोस्तों, इंस्टेंट ग्लो आता है टूथपेस्ट लगाने से दोस्तों। तभी तो हमारे दांतों को सफ़ेदी, दांतों की सफ़ेदी बनाकर रखता है टूथपेस्ट, इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। हमारी स्किन बहुत अच्छा, मतलब स्किन में ग्लो आता है, ग्लोइंग स्किन का काम करता है टूथपेस्ट। तो एक छोटी कटोरी में मैंने यहाँ पर डाला है हल्दी, आप देख सकते हैं बिल्कुल चुटकी भर हल्दी डाली है, वन फोर्थ टी स्पून के करीब हल्दी डाली है। आप चुटकी से बोलें तो एक या दो चुटकी से ज़्यादा आपको हल्दी नहीं लेना है। टूथपेस्ट जितना आप लोग ब्रश में लगाते हैं बस उतना ही टूथपेस्ट लिया है।
हल्दी, टूथपेस्ट, ये दो चीज़ें मैंने डाल दी हैं। बढ़िया अच्छा इसे मिक्स करना है। आप देखेंगे आपके चेहरे पर दोस्तों जो भी गंदगी जमी होगी वह निकल जाएगी। और इस गहरी गंदगी को निकालने के लिए दोस्तों आपको यहाँ इस्तेमाल करना है Shampoo का। अभी तक आप लोगों ने Shampoo का इस्तेमाल केवल बालों के लिए किया होगा। बालों को सिल्की, शाइनी, खूबसूरत बनाने के लिए, बालों को अच्छा आ, मतलब अच्छा वॉल्यूम लाने के लिए आप लोग Shampoo का इस्तेमाल किए होंगे। परंतु Shampoo का इस्तेमाल आज मैं इस चेहरे का जो पैक बनाना बता रही हूँ इसमें यूज़ करना बता रही हूँ आपको Shampoo का। थोड़ा सा Shampoo लेना है आपको, कितना वन फोर्थ टी स्पून के करीब आप Shampoo ले सकते हैं। आप चाहें तो आधा चम्मच भी ले सकते हैं। आप इसे अपने पूरे चेहरे पर लगाएं, आप अपने गर्दन पर भी इसे ज़रूर लगाएं दोस्तों। तो Shampoo क्या करता है, हमारे जो चेहरे पर जो बारीक बारीक छेद होते हैं, जो पोर होते हैं ना दोस्तों, ओपन पोर की जो परेशानी होती है और बारीक बारीक हमारे चेहरे के छेदों में जो गंदगी जम जाती है, जो बैक्टीरिया, जो जम्स जम जाते हैं दोस्तों, उन्हें बाहर निकालने का काम करता है Shampoo. हमारे चेहरे से जो एक्सेस ऑयल होता है उसे भी बाहर निकालता है। तो त्वचा की गंदगी को साफ करता है Shampoo. साथ ही साथ दोस्तों चेहरे में जो भी कोई बैक्टीरियल या कुछ इस तरह के रोम छिद्र में कोई जम्स होता है उसे भी बाहर निकालता है। हमारे चेहरे से जो एक्स्ट्रा सीबम होता है उसे बाहर निकालता है। तभी तो ऑयली स्किन के लिए बहुत अच्छा रहता है। कभी आप सिर धोते हैं ना, चेहरे पे थोड़ा Shampoo लग जाता है, आप देखेंगे चेहरे पर बहुत अच्छे से मतलब डीपली क्लीनिंग करने का काम करता है Shampoo. कोई सा भी Shampoo आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तीनों चीज़ों को मिक्स किया है, एक छोटी चम्मच मैंने इसमें पानी डाल दिया है ताकि अच्छा पेस्ट बन जाए, गाढ़ा पेस्ट। ये देखिए इस कुछ इस तरह का। तो आधा चम्मच Shampoo लिया है, चुटकी भर आपको हल्दी लेना है, टूथपेस्ट लेना है, एक चम्मच पानी लेना है, अच्छे से मिक्स करना है। और ये जो पेस्ट बना है दोस्तों, आप यकीन मानिए कि ये आपके चेहरे के कालेपन को दूर करेगा, क्योंकि पेस्ट है, पेस्ट क्या करता है, नेचुरल ब्लीच का काम करेगा, चेहरे पर सफ़ेदी लाएगा, चेहरे पर गोरापन लाएगा, चेहरे पर निखार लाएगा। Shampoo आपके चेहरे की डीपली क्लीनिंग करेगा, गंदगी को बाहर हटाएगा, चेहरे के एक्सेस ऑयल को रिमूव करेगा, जिससे मुहासे, पिंपल्स या एक्ने की समस्या बहुत हद तक के दूर हो जाती है। चेहरे की साफ सफाई का जितना ध्यान रखेंगे दोस्तों, चेहरे पर कील मुहासे नहीं होने पाएंगे, चेहरे पर कालापन चढ़ने ही नहीं पाएगा। आपकी स्किन में जो टैनिंग हो जाती ना सन की यूवी रेस किरणों के कारण, वह टैनिंग होने ही नहीं पाएगी। तो बस अपने चेहरे पर इस पैक को पूरे चेहरे पर आप इसे अच्छी तरह से लगा लें। ये देखिए कुछ इस तरह से लगाने के बाद हल्का सा हल्के हाथों से मसाज करते हुए ही लगाएं और कम से कम आप इसे पाँच से सात मिनट ज़रूर रखें, आप दस मिनट भी इसे रख सकते हैं। इसके बाद ठंडे पानी से आप चेहरे को धो लें। पहले बार के इस्तेमाल से ही आपको अंतर महसूस होगा कि अरे वाह, हमारा चेहरा कितना अच्छा साफ दिख रहा है। तो आप देख सकते हैं मेरी बेटी इसे अप्लाई करके दिखा रही है।
ये जो होम मेड रेमेडी होती है ना दोस्तों, हंड्रेड परसेंट वर्क करती हैं। बिल्कुल चांद के जैसा चमकता हुआ चेहरा आप पा सकते हैं इस पैक को लगाने के बाद। तो पूरा चारों तरफ लगाएं, आप चाहें तो अपने गर्दन पर, नेक पर भी इसे लगा सकते हैं और चाहें तो अपने आप, आप हाथों पर भी इसे लगा सकते हैं। बहुत अच्छी स्किन में बहुत अच्छा निखार आएगा, गोरापन आएगा और साथ ही साथ चेहरे पर लगाएंगे ना दोस्तों तो चेहरे के जो भी दाग धब्बे होंगे, कई बार पिंपल्स के, एक्ने के हमारे चेहरे पर निशान पड़ ही जाते हैं, खासकर यंग एज में बच्चों को पड़ ही जाते हैं। तो ये देखिए दस मिनट के बाद चेहरा साफ पानी से धो लेना। वीडियो।